This video is sponsored by V-Guard.
ये EVM EVM पर जो शंका है उसे दूर करने के लिए बैलेट पेपर से चुनाव क्यों नहीं करा लेते Ajay Alok?
और ये जो सैकड़ों करोड़ रुपया लगा उनको निकालने के लिए टैक्स पेयर्स का पैसा।
मानक पहले जरा आलोक जी को कहिए कि अपना नैरेटिव तय कर लें कि आज EVM पे बोलेंगे या इकतालीस मजदूरों पे बोलेंगे, क्योंकि बात बोलते बोलते रास्ता भटक जा रहा है। है उस कंपनी का नाम भी नहीं पता है, नवयुग कंस्ट्रक्शन, नवयुग कंस्ट्रक्शन ये पूरा देश नहीं विदेश तक जान गया कि नवयुग को कॉन्ट्रैक्ट मिला था। आप तो उस समय कहते थे कि नवयुग भी अडानी से मिला हुआ है, भूल गए आलोक जी, आप ही की बात बता रहा हूँ। आप कहते हैं कि जनादेश को हम नहीं मानते हैं क्योंकि पोस्टल बैलेट में ज्यादा है हमें और हम EVM में हार गए, बीच में मत बोलिए। तो फिर rahul gandhi ने ट्वीट करके बधाई क्यों दिया कि जनादेश का हम सम्मान करते हैं, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश की जनता को धन्यवाद, हम जनादेश का सम्मान करते हैं और तेलंगाना की जनता को बधाई। दोगली बातों करने में आप लोग मास्टर हो गए हैं क्या? लोकतंत्र में ऐसी हिकारत दृष्टि मैंने नहीं देखी कि कभी कभी भी election commission कोई कोई स्टेट ताकि हम चुप रहें। अपने देश की संवैधानिक संस्थाओं का खुलेआम नेशनल टीवी पे आप मजाक उड़ा रहे हैं और आपको शर्म नहीं आ रही। दो हज़ार नौ में क्यों नहीं करवा लिया था आपने EVM में चुनाव? आप ही कह रहे हैं कि BJP की सांसद ने किताब लिखी थी, नौ में आप करवा लेते चुनाव EVM से, आप चौदह में चुनाव करवा लेते EVM से, किसने मना किया था? election commission आपकी जेब में था ना, हमारी जेब में नहीं। इसीलिए जब election commission ने तमाम दलों को बुलाया था और कहा था कि जो भी शंका व्यक्त करनी है तो व्यक्त कीजिए,
Rahul, Rahul.
तन के साथ मन को जगाओ we guard water heaters के संग। We guard.
तो उसमें आधे से ज्यादा दलों के प्रतिनिधि नहीं गए। क्यों नहीं गए? हवा बनाने का शौक हो गया है। जनादेश को स्वीकार कीजिए। जब आपको साढ़े चार करोड़ वोट आए हैं, अगर EVM पे हमारा दोष कंट्रोल होता ना तो एक करोड़ भी नहीं आने देते। क्या बात कर रहे हैं? मतलब इस बात का कोई लॉजिक है? जो मन में आया बोले जा रहे हैं। पहले प्रधानमंत्री को कुछ से कुछ गाली दो, उसके बाद जनताओं के भावनाओं का सम्मान मत करो, उसके बाद जब चुनाव हार जाए तो EVM का गाना दो दिन के बाद से शुरू कर दो। हम तो जिस दिन काउंटिंग हो रहा था उसी दिन मैंने बोला था, आपको याद होगा मानस, कि शाम तक आने वाला है मानक, देखिएगा EVM आने वाला है शाम तक। अब तक आश्चर्य कैसे नहीं आया? तो उस वक्त एक कांग्रेसी लड़ गए थे कि क्या बात कर रहे हैं आप लोग, EVM की बात कर रहे हैं, आप लोगों को मजाक लग रहा है, हम लोग बहुत सम्मान करते हैं अपनी देश की संस्थाओं का और हमें देश की संवैधानिक व्यवस्था पर विश्वास है। खाक पत्थर विश्वास है, दिख गया कितना विश्वास है। मतलब हद हाल है भैया। election commission हमें एक आध रात जितवा देती है ताकि हम बाकी में चुप रहे। क्या सोच हो गई है इस देश की सबसे पुरानी पार्टी की अपने देश के लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के बारे में। आशंका है तो समाधान करा दें। अरे जब शंका का समाधान करवाने बुलाया था प्रभु, तो गए क्यों नहीं अपने पूरी टेक्निकल टीम को लेके? election commission को प्रूफ कर देते उन्हीं के ऑफिस में कि देखिए यहाँ पे गड़बड़ है, वीडियो रिकॉर्डिंग करवाते हैं उसका, वहां से तो भाग गए। अब आप शंका है तो समाधान कर दीजिए। रोज दिन Congress में शंका पैदा होती रहेगी, सबके शंका का समाधान करते चलें।
वो कह रहे हैं कि आप अगर वाकई इतना कॉन्फिडेंट हैं अपनी लोकप्रियता को लेकर तो बैलेट से चुनाव करा के एक बार देख लीजिए, दुनिया कराती है।
गजब हाल है भैया। भाई एक मिनट, बैलेट से भी चुनाव तो हुए ही हैं उत्तर प्रदेश में, बाकी सब जगह में काउंसिल के चुनाव बैलेट से ही होने, नगर पालिका के चुनाव बैलेट से ही होने, तो वहां भी हम क्यों जीत जा रहे हैं? थम्पिंग मेजोरिटी से हम क्यों जीत जा रहे हैं वहां पे? वहां पे भी क्या बूथ कैप्चर हम लोग कर लेते हैं क्या? बैलेट से जहां चुनाव हो रहे हैं, स्टेट election commission करवाता है, वहां हम बैलेट से ही चुनाव होते हैं। वहां पे bjp अभी सत्रह राज्यों में राज कर रही है, वहां हमने evm का यूज नहीं किया है, वहां भी बैलेट से होते हैं, तो वहां भी तो हम चुनाव जीत रहे हैं। वहां पे भी तो Congress पार्टी का खाता नहीं खोल रहा है, चाहे यूपी हो चाहे कहीं हो। अब इसमें बोलिए कि शंका हो गई तो बैलेट की जगह भी नहीं, evm की जगह नहीं, छोड़िए, चुनाव ही मत करवाइए, परमानेंट कर दीजिए गांधी परिवार को कि इस देश को राज करने का हक गुरुदेव आप ही को है, आप ही का परिवार राज कर ले।
अच्छा, वो दो हज़ार नौ में दो हज़ार नौ में डॉक्टर डॉक्टर Ajay Alok, जब आपके जो अब राज्यसभा सांसद हैं जी वी एल नरसिम्हा, उन्होंने बाकायदा किताब लिखी थी।
यही नहीं इच्छा है, पूरी होने वाली है नहीं।
लाल कृष्ण आडवाणी जी बाकायदा उस किताब में अपना योगदान भी देते हैं और वो evm पर ही थी डॉक्टर Ajay Alok. तो अब अगर Congress पार्टी सवाल उठा रही है तो उनको भी हक है, जैसे आपने उठाया था।
बिल्कुल थी, मैं तो कह नहीं नहीं हम तो नहीं नहीं बिल्कुल हम तो कह ही रहे हैं कि दो हज़ार नौ में जी वी एल नरसिम्हा राव ने किताब लिखी, आडवाणी जी का उसमें कंटेंट था, विमोचन हुआ। उस वक्त Congress पार्टी ने तो एक बार भी election commission की बैठक नहीं बुलवाई, election commission ने किसी ऑल पार्टी मीटिंग को नहीं बुलाया। Congress पार्टी को उसी वक्त दो हज़ार नौ में ही करवा देना चाहिए था बैलेट से चुनाव, शंका खत्म हो जाती हमारी भी। इन्होंने नहीं करवाया क्योंकि नौ में election जीत गए थे, चौदह में लगा फिर जीत जाएंगे, फिर नहीं करवाया इन्होंने। ये evm तो बड़ा अच्छा था। राज्यों के चुनाव जब बीच में जीतते हैं तो कहते हैं कि नहीं ठीक है, आज कह रहे हैं कि नहीं एक राज्य हम जीत गए, तीन नहीं जीते हैं, तो हमारी शंका का अंत नहीं।
तो मतलब बैलेट पर वापस जाने का कोई सवाल नहीं है ना डॉक्टर Ajay Alok, बैलेट पर वापस जाने का कोई सवाल नहीं है ना?
भैया आपकी शंका के लिए देश नहीं रुकेगा जी। ये election commission का विषय है, हमारा विषय नहीं है। ये election commission ने जब मीटिंग बुलाई थी तो एक गैर जिम्मेदार विपक्ष की तरह ये लोग नहीं वहां गए। अगर election commission इसका निर्णय करता है तो हम स्वागत करेंगे, लेकिन ये जाके अपनी जिम्मेदारी, ये तो गुरिल्ला युद्ध करने में, ये लोकतंत्र में नहीं मानक जी, ये गुरिल्ला युद्ध है।
ओके, मतलब जो शंकाएं विपक्ष जता रहा है, जो शंकाएं विपक्ष जता रहा है उनको दूर करने के लिए कुछ करने की जरूरत नहीं है।
लोकतंत्र, ये लोकतंत्र नहीं है मानक जी, जो ये Congress पार्टी कर रही है, ये गुरिल्ला युद्ध है। युद्ध हारने के बाद कुछ नहीं मिला तो evm पर बटहा फोड़ रहे हैं। अरे आपकी सर्वकालीन सर्वकालीन आप नीचे गिर गए हैं। आपकी पार्टी देश में विभाजन कर रही है नॉर्थ साउथ करके। आप यहाँ बात करते करते इकतालीस मजदूर पे चले जा रहे हैं। आपको नैरेटिव ही नहीं पता है कि आपको रहना किस लाइन पे है।
ओके डॉक्टर Ajay Alok, एक और सवाल जो कि आज हर कोई पूछ रहा है evm पर, देखिए ओके evm ओके evm पर मैंने आलोक शर्मा के आरोप सुन लिया, आपका जवाब।
आपकी ना डगर है, आपकी डगर भी खराब, दिशा भी खराब, दशा भी खराब।
मैं चाह रहा हूं कि bjp में ये सीएम को लेकर सस्पेंस जो है इस पर भी कुछ बोलिए। एमपी, राजस्थान, छत्तीसगढ़ तीनों जगह मुख्यमंत्री पर इतना सस्पेंस क्यों है डॉक्टर Ajay Alok? तेलंगाना में तो Congress पार्टी ने तय कर लिया रेवंत रेड्डी बनेंगे।
अच्छा मानक ये बताइए, मैं तो ईमानदारी से बता रहा हूँ, सुकेश जी बैठे हुए हैं, आलोक भाई भी बैठे हुए हैं, सब यहाँ पे राजनीति के लोग बैठे हुए हैं। एक प्रवक्ता से यह सवाल पूछना कहीं से भी उचित है? <laughs> सी एम कौन तय करेगा? ये प्रवक्ता तय करता है, विधायक दल का नेता तय करता है।
नहीं नहीं, मैंने देखिए कौन है ये नहीं पूछा है।
हम लोग वही रटा रटाया जवाब।
मैंने क्या पूछा आपसे? मैंने ये नहीं पूछा कौन बनेगा, मैंने कहा इतना सस्पेंस क्यों है, इतना टाइम क्यों लग रहा है?
नहीं नहीं, कोई टाइम नहीं लग रहा है, विचार विमर्श हो रहा है, ऑब्जर्वर नियुक्त किए जाएंगे, वो भेजे जाएंगे राज्यों में, विधायक दल का नेता चुना जाएगा, सी एम आ जाएगा। हड़बड़ी क्या है भाई? कल ही परसों तो तीन तारीख को तो परिणाम आए हैं, एक सप्ताह के अंदर बन जाना चाहिए कायदे से।
हाँ,
उत्तर प्रदेश में तो हमें दो तीन सप्ताह लग गए थे। हम तो हमारी प्रोसेस में आई, ऐसा नहीं कि एक परिवार नियुक्त कर दिया, रेवंत रेड्डी बन गए एक घंटे में, rahul gandhi सोनिया गांधी हो गई, प्रियंका तभी टू
राज तीनों जगह कहीं तीनों जगह तीनों जगह कहीं पुराने दावेदारों के बीच, बड़े चेहरों के बीच मुश्किल तो नहीं हो गई है bjp के लिए? वहां शिवराज जी, यहां वसुंधरा जी, वहां डॉक्टर रमन सिंह।
नहीं नहीं, कोई कोई मुश्किल नहीं है, कहीं से कोई मुश्किल नहीं है। ये सब ये सब बातें वहां मुश्किल पैदा करती है जहां Congress पार्टी के दो चहेते हो जाते हैं, जैसे गहलोत और पायलट, जैसे बाबा और भूपेश। ये हमारे यहाँ समस्या नहीं होती, ये इनके यहाँ समस्या है। कल इनके एक लोकसभा के एम पी भी आगे कह रहे थे कि मैं सात बार से जीत रहा हूँ, मुझे इग्नोर कैसे कर सकते हो, रेवंत रेड्डी को बना दिया, फिर अब वो पाँच शुरू हो गई है।
ओके, अच्छा ठीक है,
ये हमारे यहाँ नहीं होता है।
ओके ओके, मैं आपकी मजबूरी समझ रहा हूं, आप प्रवक्ता हैं तो आप अपनी सीमाओं के बाहर जाकर हमें कुछ नहीं बताएंगे, लेकिन मेरे सहयोगी सुकेश रंजन।
This video is sponsored by V-Guard.